श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विद्यते। श्री रामचरितमानस तृतीय सोपान। अरण्य कांड धर्म रूपी वृक्ष के मूल, विवेक रूपी समुद्र को आनंद देने वाले पूर्ण चंद्र, वैराग्य रूपी कमल के विकसित करने वाले सूर्य, पाप रूपी घोर अंधकार को निश्चय ही मिटाने वाले, तीनों पापों को हरने वाले, मोह रूपी बादलों के समूह को छिन्न भिन्न करने की विधि अर्थात क्रिया में आकाश से उत्पन्न पवन स्वरूप ब्रह्मा जी के वंशज आत्मज तथा कलंक नाशक महाराज श्री रामचंद्र जी के प्रिय श्री शंकर जी की मैं वंदना करता हूँ, जिनका शरीर जलयुक्त मेघों के समान सुंदर, श्यामवरण एवं आनंद घन है और जो सुंदर वलकल का पीत वस्त्र धारण करते हैं, जिनके हाथों में बाण और धनुष है, कमर उत्तम तर्कस के भार से शोभित है, कमल के समान विशेल नेत्र हैं और मस्तक पर जटाजुट धारण किए हैं, उन अत्यंत शोभायमान श्री सीता जी और लक्ष्मण जी सहित मार्ग में चलते हुए आनंद देने वाले श्री रामचंद्र जी को मैं भजता हूँ। उमा राम गुण गूढ़ पंडित मुनि पावही बिरती, पावही मोह विमूढ़ जे हरि विमुख न धर्म रीति। हे पार्वती, श्री राम जी के गुण गूढ़ हैं, पंडित और मुनि उन्हें समझ करके वैराग्य प्राप्त करते हैं, परंतु जो भगवान जी से विमुख हैं और जिनका धर्म में प्रेम नहीं है, वे महामूढ़ उन्हें सुनकर के मोह को प्राप्त होते हैं। पुरनर भरत प्रीति में गाई, मति अनुरूप अनूप सुहाई, अब प्रभु चरित्र सुनहि अति पावन, करत जे बन सुर नर मुनि भावन। पूर्ववासियों के और भरत जी के अनुपम और सुंदर प्रेम का मैंने अपनी बुद्धि के अनुसार गान किया। अब देवता, मनुष्य और मुनियों के मन को भाने वाले प्रभु श्री रामचंद्र जी के वे अत्यंत पवित्र चित्र सुनो, जिन्हें वन में कर रहे हैं। एक बार चुनी कसम सुहाई, निज कर भूषण राम बनाई, सीता ही पहिरिए प्रभु सादर, बैठे फाटिक शिला पर सुंदर। एक बार सुंदर फूल चुन करके श्री राम जी ने अपने हाथों से भांति भांति के गहने बनाए और सुंदर स्फटिक शिला पर बैठे हुए प्रभु जी ने आदर के साथ वे गहने श्री सीता जी को पहनाए। सुरपति सुत धरी बायस बेसा, सठ चाहत रघुपति बल देखा। जिमी पिपीलिका सागर थाहा, महामंदमती पावन चाहा। देवराज इंद्र का मूर्ख पुत्र जयंत कौवे का रूप धारण करके श्री रघुनाथ जी का बल देखना चाहता है, जैसे महान मंद बुद्धि चींटी समुद्र का था पाना चाहती हो। सीता चरण चोंच हति भागा, मोड़ मंदमती कारण कागा। चला रुधिर रघुनायक जाना, सींक धनुष सायक संदाना। मैं मोड़ मंद बुद्धि कारण से भगवान जी के बल की परीक्षा करने के लिए बना हुआ कौवा सीता जी के चरणों में चोंच मार करके भागा। जब रक्त बह चला तब श्री रघुनाथ जी ने जाना और धनुष पर सींक अर्थात सरकंडे का बाण संधान किया। अति कृपाल रघुनायक सदा दीन पर नेह, तासन आई कीने छलू मूरख अवगुण के। श्री रघुनाथ जी जो अत्यंत ही कृपालु हैं और जिनका दोनों पर सदा दीनों लोगों पर सदा प्रेम बना रहता है, उनसे भी उन अवगुणों के घर मूर्ख जयंत ने आकर के छल किया। प्रेरित मंत्र ब्रह्म सर धावा, चला भाजी बायस भय पावा। धरी निज रूप गेउ पितु पाही, राम विमुख राखा ते ही नाही। मंत्र से प्रेरित होकर के वह ब्रह्म बाण दौड़ा, कौवा भयभीत होकर भाग चला। वे अपना असली रूप धारण करके पिता इंद्र के पास गया, पर श्री राम जी का विरोधी जान करके इंद्र ने उसको नहीं रखा। भा निराश उपजी मंत्रासा, जथा चक्र भय ऋषि दुर्वासा, ब्रह्मधाम शिवपुर सब लोका, फिरा श्रमित व्याकुल भय शोका। तब वह निराश होकर के गया, उसके मन में भय उत्पन्न हो गया, जैसे दुर्वासा ऋषि को चक्र से भय हुआ था। वह ब्रह्मलोक, शिवलोक और समस्त लोकों में थका हुआ और भय शोक से व्याकुल होकर भागता फिरा।
काहू बैठन कहाँ ना ही, राखी को सके राम कर द्रोही। मातो मृत्यु पितो समान समन समाना, सुधा हुई विष सुनो हरि जाना। पर रखना तो दूर रहा, किसी ने उसे बैठने तक नहीं दिया। श्री राम जी के द्रोही को कौन रख सकता है? काक भुशुंड जी कहते हैं, हे गरुड़ सुनिए, उसके लिए माता मृत्यु के समान, पिता यमराज के समान और अमृत विष के समान हो जाता है। मातो मृत्यु पितो समन समाना। मित्र करें सत रिपु के करनी, ता कह विबुद्ध नदी बैतरनी, सब जगु तरही ताही अनलहु ते ताता, जो रघुबीर विमुख सनुभ्राता। मित्र सैकड़ों शत्रुओं की सी करनी करने लगता है। देव नदी गंगा जी उसके लिए वैतरनी जमपुरी की नदी हो जाती हैं। हे भाई सुनिए, जो श्री रघुनाथ जी के विमुख होता है, समस्त जगत उसके लिए अग्नि से भी अधिक गर्म जलाने वाला हो जाता है। नारद का विकल जयंता लागी दिया कोमल चित हंता। नारद देखा विकल जयंता लागी दिया कोमल चित्त संता, पठवा तुरत राम पही ताही, कहे सी पुकारी प्रणत पित हित पाही। नारद जी ने जयंत को व्याकुल देखा तो उन्हें दया आ गई, क्योंकि संतों का चित्त बड़ा कोमल होता है। उन्होंने उसे समझा करके तुरंत राम जी के पास भेज दिया। उसने जाकर के पुकार करके कहा, हे शरणागत के हितकारी, मेरी रक्षा कीजिए। आतुर सभे गहेसी पद जाई, त्राही त्राही दयाल रघुराई, अतुलित बल अतुलित प्रभुताई, मैं मति मंद जानी नहीं पाई। आतुर और भयभीत जयंत ने जाकर के श्री राम जी के चरण पकड़ लिए और कहा, हे दयालु रघुनाथ जी, रक्षा कीजिए, रक्षा कीजिए। आपके अतुलित बल और आपकी अतुलित प्रभुता समर्थ को मैं मंद बुद्धि जान नहीं पाया था। नित कृत कर्म जनित हल पाई, अब प्रभु पाही शरण ताकी आई। सुनी कृपाल अति आरत बानी, एक नयन करी तजा भवानी। अपने किए हुए कर्म से उत्पन्न हुए फल मैंने पा लिया। अब हे प्रभु मेरी रक्षा कीजिए, मैं आपकी शरण तक कर आया हूँ। शिव जी कहते हैं, हे पार्वती, कृपालु श्री रघुनाथ जी ने उसकी अत्यंत आर्त दुख भरी वाणी सुनकर के उसे एक आंख का काना करके छोड़ दिया। किन्हा मोह बस द्रोह, यद्यपि ते ही कर बद उचित, प्रभु छाड़ो करी छोह को कृपाल रघुवीर सम। उसने मोहवश द्रोह किया था, इसलिए यद्यपि उसका वध ही उचित था, पर प्रभु ने कृपा करके उसे छोड़ दिया। श्री राम जी के समान कृपालु और कौन होगा? रघुपति चित्रकूट बसी नाना, चरित किए श्रुति सुधा समाना, बहुरी राम अस मन अनुमाना, छोही भीर सब ही मोही जाना। चित्रकूट में बस करके श्री रघुनाथ जी ने बहुत से चरित्र किए जो कानों को अमृत के समान प्रिय हैं। फिर कुछ समय पश्चात श्री राम जी ने मन में ऐसा अनुमान किया कि मुझे सब लोग जान गए और इससे यहाँ बड़ी भीड़ हो जाएगी। सकल मुनि ही सन विदा कराई, सीता सहित चले दो भाई अत्रि के आश्रम। जब प्रभु गयऊं सुनत महामुनि हर्षित भयऊं। इसलिए सब मुनियों से विदा लेकर के सीता जी सहित दोनों भाई चले। जब प्रभु अत्रि जी के आश्रम में गए तो उनका आगमन सुनते ही महामुनि हर्षित हो गए। पुलकित गात अत्रित उठी धाई, देखी रामु आतुर चली आए, करत दंडवत मुनि उर लाए, प्रेम बारी दो जन अनहुआए। शीर पुलकित हो गया। अत्रि जी उठ करके दौड़े। उन्हें दौड़े आते देख करके श्री राम जी और भी शीघ्रता से चले आए। दंडवत करते हुए ही श्री राम जी को उठा करके मुनि ने हृदय से लगा लिया और प्रेम आंसुओं के जल से दोनों जनों को, दोनों भाइयों को नहला दिया। देखी राम छवि नयन जुड़ाने, सादर निज आश्रम तब बाने, करी पूजा कही बचन सुहाई, दिए मूल फल प्रभु मन भाई। श्री राम जी की छवि देख करके मुनि के नेत्र शीतल हो गए। तब वे उनको आदरपूर्वक अपने आश्रम में ले गए। पूजन करके सुंदर वचन कह करके मुनि ने मूल और फल दिए और प्रभु के मन को बहुत रुचि। प्रभु आसन आसीन भरी, लोचन शोभा निरखी, मुनिवर परम प्रवीण जोरी, पानी स्तुति करत।
प्रभु आसन पर विराजमान हैं। नेत्र भर करके उनकी शोभा देख करके परम प्रवीण मुनि श्रेष्ठ हाथ जोड़ करके स्तुति करने लगे। नमामि भक्त वत्सलम कृपालु शील कोमलम भजामि ते पदाम्बुजम अकामिनाम स्वधामदम। हे भक्तवत्सल, हे कृपालु, हे कोमल स्वभाव वाले, मैं आपको बारंबार नमस्कार करता हूँ। निष्काम पुरुषों को अपना परम धाम देने वाले आपके चरण कमलों को मैं बचता हूँ। निष्काम श्याम सुंदरम वामभुवनाथ मंदिरे प्रफुल्ल कंजलोचनम मदादि दोष मोचनम। आप नितांत सुंदर श्याम संसार आवागमन रूपी समुद्र को मथने के लिए मंदराचल रूप फूले हुए कमल के समान नेत्रों वाले और मंद आदि दोषों से छुड़ाने वाले हैं। परलंब बाहो विक्रमम प्रभो अप्रमेय वैभवम निशंग चाप सायकम धर्म त्रिलोकनायकम। हे प्रभु, आपकी लंबी भुजाओं का प्रक्रम और आपका ऐश्वर्य अप्रमेय बुद्धि के परे आकाश बुद्धि से परे असीम है। आप तर्कश और धनुष बाण धारण करने वाले तीनों लोकों के स्वामी दिनेश वंश मंडनम महेश चाप खंडनम मुनिंद्र संत रंजनम सुरारी वृंद भंजनम। सूर्यवंश के भूषण, महादेव जी के धनुष को तोड़ने वाले, मुनि राजों को संतों को आनंद देने वाले तथा देवताओं के शत्रु असुरों के समूह का नाश करने वाले हैं। मनोज बैरी वधितम अजादि देव सेवितम विशुद्ध बौद्ध विग्रहम समस्त दोषनापहम। आप कामदेव के शत्रु, महादेव जी के द्वारा वंदित, ब्रह्मा आदि देवताओं से सेवित, विशुद्ध ज्ञान में और विग्रह और समस्त दोषों को नष्ट करने वाले हैं। नमामि इंद्रापतिम सुखाकरम सताम गतिम भजे शक्ति सानुजम शचीपति प्रिया अनुजम। हे लक्ष्मीपति, हे सुखों की खान और सतपुरुषों की एकमात्र गति, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। हे शचीपति, इंद्र के प्रिय छोटे भाई वामन जी, स्वरूपा शक्ति श्री सीता जी और छोटे भाई लक्ष्मण जी सहित आपको मैं भजता हूँ।
त्वादग्नि मूल ये नरा भंजति हीन मत्सरा पतंती नौ भवार्णवे वितर्क वीची संकुले। जो मनुष्य मत्सर डार रहित होकर के आपके चरण कमलों का सेवन करते हैं, वे तर्क वितर्क अनेक प्रकार के संदेह रूपी तरंगों से पूर्ण संसार रूपी समुद्र में नहीं गिरते, आवागमन के चक्कर में नहीं पड़ते। विवक्त वासिना सदा भंजति मुक्ति मुदा निरस्य इंद्र आदिकम प्रन्यांति ते गतिम स्वयं। जो एकांतवासी पुरुष मुक्ति के लिए इंद्र आदि का निग्रह करके उन्हें विषयों से हटा करके प्रसन्नतापूर्वक आपको भजते हैं, वे स्वकीय गति को अपने स्वरूप को प्राप्त होते हैं। तमेक अद्भुतम प्रभुम निरिहमीश्वरम विभम जगत गुरुम च शाश्वतम तुरीयमेव केवलम। उन्हें आपको जो एक अद्वितीय अद्भुत माइक जगत से विलक्षण प्रभु सर्वसमर्थ इच्छा रहित ईश्वर सबके स्वामी व्यापक सदर गुरु सनातन नित्य तुरीय तीनों गुणों से सर्वथा परे और केवल अपने स्वरूप में स्थित हैं। भजामि भाव वल्लभम कियोगी नाम सुदुर्लभम सभक्त कल्प पादपम समम सुसेव्यम अन्यहम। तथा जो भाव प्रिय कि योगियों विषय पुरुषों के लिए अत्यंत दुर्लभ अपने भक्तों के लिए कल्पवृक्ष अर्थात उसकी समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाले सम पक्षपात रहित और सदा सुखपूर्वक सेवन करने योग्य हैं, मैं निरंतर भजता हूँ। अनूप रूप भूपितम न तो अहमम अर्बजा पतिम प्रसीद में नमामि ते पदाब्ज भक्ति देहि में। हे अनुपम सुंदर, हे पृथ्वीपति, हे जानकी नाथ, मैं आपको प्रणाम करता हूँ, मुझ पर प्रसन्न होइए, मैं आपको नमस्कार करता हूँ, मुझे अपने चरण कमलों की भक्ति दीजिए। पठंती ये सतव इदम नारदेन ते पदम वज्रंती नाम संशयम त्वदीय भक्ति संयतम। जो मनुष्य इस स्तुति को आदरपूर्वक पढ़ते हैं, वे आपकी भक्ति से युक्त होकर के आपके परम पद को प्राप्त होते हैं, इसमें संदेह नहीं है। विनती करी मुनि नाई सिरु, कहकर जोरी बहोरी, चरण सरोहु नाथ जनी, कब हूँ तजे मति मोरी। मुनि ने इस प्रकार से विनती करके और फिर सिर नमा करके हाथ जोड़ करके कहा, हे नाथ, मेरी बुद्धि आपके चरण कमलों को कभी नहीं छोड़े। अनुसुईया के पद गही सीता, मिली बहोरी सुशील विनीता। ऋषि पत्नी मन सुख अधिकाई, आशीष दी निकट बैठाई। फिर परम शीलवती और विनम्र श्री सीता जी अत्रि जी की पत्नी अनुसुईया जी के चरण पकड़ करके उनसे मिली। ऋषि पत्नी के मन में बड़ा सुख हुआ। उन्होंने आशीष दे करके सीता जी को पास बिठा लिया। दिव्य बसन भूषण पहिराई, जे नित नूतन अमल सुहाई। कहे ऋषि बधो सरस मृदु वाणी, नारी धर्म कछु ब्याज बखानी। और उन्हें ऐसे दिव्य वस्त्र और आभूषण पहनाए जो नित्य नए निर्मल और सुहावने बने रहते हैं। फिर ऋषि पत्नी उनके बहाने मधुर और कोमल वाणी से स्त्रियों के कुछ धर्म बखान करके कहने लगी, मातु पिता भ्राता हितकारी, मित प्रद सब सुनो राजकुमारी, अमित दानी भरता भय देही, अधम सुनारी जो सेवना तेही। हे राजकुमारी सुनिए, माता पिता भाई सभी हित करने वाले हैं, परंतु ये सब एक सीमा तक ही सुख देने वाले हैं। परंतु हे जानकी, पति तो मोक्ष रूप असीम सुख देने वाला है। वह स्त्री अधम है जो ऐसे पति की सेवा नहीं करती। धीरज धर्म मित्र अरुनारी, आपद काल परिखी अहिचारी, वृद्ध रोग बस जड़ धनहीना, अंध बधिर क्रोधी अति दीना। धर्म धैर्य मित्री और स्त्री, इन चारों की विपत्ति की समय ही परीक्षा होती है। वृद्ध, रोगी, मूर्ख, निर्धन, अंधा, बहरा, क्रोधी और अत्यंत ही दीन, ऐसे हो पतो कर लिए अपमाना, नारी पाव जमपुर दुख नाना। एक ही धर्म एक बरत नेमा, काय वचन मन पति प्रद प्रेमा। ऐसा ही पति का अपमान करने से स्त्री यमपुर में जाती है, वहां पे दुख भोगती है। शीर वचन और मन से पति के चरणों में प्रेम करना स्त्रियों के लिए बस ये एक ही धर्म है, एक ही व्रत है और एक ही नियम है।
जगपति व्रता चारी विधि आही, वेद पुराण संत सब कहीं, उत्तम के अस बस मन माही, सपने हूँ आन पुरुष जग नाही। जगत में चार प्रकार की पतिव्रताएं हैं। वेद पुराण और संत सब ऐसा कहते हैं कि उत्तम श्रेणी की पतिव्रता के मन में ऐसा भाव बसा रहता है कि जगत में मेरे पति को छोड़ करके दूसरा पुरुष स्वप्न में भी नहीं है। मध्यम परपति देखी कैसी, भ्राता पिता पुत्र निज जैसी, धर्म विचारी समझी कुल रही, सो निष्कत्रिय श्रुति अस कहीं। मध्यम श्रेणी की पतिव्रता प्राय पति को कैसे देखती है, जैसे वह अपना सगा भाई, पिता या पुत्र हो, अर्थात समान अवस्था वाले को वह भाई के रूप में देखती है, बड़े को पिता के रूप में और छोटे को पुत्र के रूप में देखती है। जो धर्म को विचार करके और अपने कुल की मर्यादा समझ करके बची रहती हैं, वे निष्कृष्ट निम्न श्रेणी की स्त्री हैं, ऐसा वेद कहते हैं। बिनु अवसर भय ते रह जोई, जाने अधम नारी जग सोई, पति वंचक पर पति रति करी, रो रव नरक कल्प सत परी। और जो स्त्री मौका ना मिलने से या भयवश पतिव्रता बनी रहती हैं, जगत में उसे अधम स्त्री जानना चाहिए। पति को धोखा देने वाली जो स्त्री प्राय पति से रति करती है, वह तो सौ कल्प तक रौरव नरक में पड़ी रहती है। छन सुख लागी जन्म सत कोटि, दुख न समझ तेही सम को खोटी, बिनु श्रम नारी परम गति लही, पतिव्रत धर्म छाड़ी छल गही। क्षण भर के सुख के लिए जो सौ करोड़ असंख्य जन्मों के दुख को नहीं समझती, उसके समान दुष्टा कौन होगी। जो स्त्री छल छोड़ करके पातिव्रत धर्म को ग्रहण करती है, वे बिना ही परिश्रम परम गति को प्राप्त करती है। पति प्रतिकूला जन्म जहां जाई, विधवा हुई पाई तरनाई। किंतु जो पति के प्रतिकूल चलती है, वे जहां भी जाकर जन्म लेती है, वहीं जवानी पाकर के भरी जवानी में विधवा हो जाती है। सहज अपावनी नारी पति सेवत शुभ गति लही, जसु गावत श्रुतचारी अजहो तुलसी का हरि प्रेही। स्त्री जन्म से ही अपवित्र है, किंतु पति की सेवा करके वह अनायासी शुभ गति प्राप्त कर लेती है। पातिव्रत धर्म के कारण ही आज भी तुलसी जी भगवान जी को प्रिय हैं और चारों वेद उनका यश गाते हैं। सुनो सीता, तब नाम सुमारी नारी पतिव्रत करही, तो ही प्राण प्रिय राम कहीं कथा संसार हित। हे सीता सुनो, तुम्हारा तो नाम ही ले लेकर स्त्रियां पातिव्रत धर्म का पालन करेंगी। तुम्हें तो श्री राम जी प्राणों के समान प्रिय हैं। ये पातिव्रत धर्म की कथा तो मैंने संसार के हित के लिए कही है। सुनी जानकी परम सुख पावा, सादर तासु चरण सिरुनावा, तब मुनि सन कह कृप निधाना, आयसु हुई जाऊं बन आना। जानकी जी ने सुनकर के परम सुख पाया और आदरपूर्वक उनके चरणों में सिर नवाया। तब कृपा की खान श्री राम जी ने मुनि से कहा, आज्ञा हो तो अब दूसरे वन में जाऊं। संतत मोह पर कृपा करे हूँ से जानी, त जेहूँ जनी नेहूँ, धर्म धुरंधर प्रभु के बाणी, सुनी पशु प्रेम बोले मुनि ज्ञानी। मुझ पर निरंतर कृपा करते रहिएगा और अपना सेवक जान करके स्नेह मत छोड़िएगा। धर्म धुरंधर प्रभु श्री रामचंद्र जी के वचन सुनकर के ज्ञानी मुनि प्रेम पूर्वक बोले, जासु कृपा आज शिव सनक आदि, चाहत सकल परमारथ बादी, ते तुम राम अकाम प्यारे, दीन बंधु मृदु बचन उचारे। ब्रह्मा शिव और सनक आदि सभी परमार्थवादी तत्ववेदा जिनकी कृपा चाहते हैं, हे राम जी आप वही निष्काम पुरुषों के लिए भी प्रिय और दीनों के बंधु भगवान हैं जो इस प्रकार कोमल वचन बोल रहे हैं। अब जानी मैं श्री चतुराई, भजी तुम ही सब देव बिहाई, जेहि समान अतिशय नहीं कोई, ता कर सील कस ना अस हुई। अब मैंने लक्ष्मी जी की चतुराई समझी, जिन्होंने सब देवताओं को छोड़ करके आप ही को क्यों भजा, जिनके समान सब बातों में अत्यंत बड़ा और कोई नहीं है, उसका शील भला ऐसा क्यों नहीं होगा। के ही विधि कहो जाहूं अब स्वामी, कहूँ नाथ तुम अंतर्जामी, आस कहीं प्रभु विलोकी मुनि धीरा, लोचन जल बह पुलक शरीरा। मैं किस प्रकार कहूँ हे स्वामी, आप स, आप अब जाइए। हे नाथ आप अंतर्जामी हैं, आप ही कहिए। ऐसा कह करके धीर मुनि प्रभु को देखने लगे। मुनि के नेत्रों में प्रेम अश्रुओं का जल बह रहा है और शरीर पुलकित है।
तन पुलक निर्भर प्रेम पूरन नयन मुख पंकज दिए, मन ज्ञान गुण गोतीत प्रभु में दीख, जप तप का किए जप जोग धर्म समूह ते नर भक्ति अनुपम पावी, रघुवर चरित्र पुनीत निशी दिन दास तुलसी गावी। मुनि अत्यंत प्रेम से पूर्ण है, उनका शीर पुलकित है और नेत्रों को श्री राम जी के मुख कमल में लगाए हुए हैं। मन में विचार रहे हैं कि मैंने ऐसे कौन से जप तप किए थे जिसके कारण मन, ज्ञान, गुण और इंद्रियों से परे प्रभु जी के दर्शन पाए। जप, योग और धर्म समूह से मनुष्य अनुपम भक्ति को पाता है। श्री रघुवीर जी के पवित्र चरित्र को तुलसीदास जी रात दिन गाते हैं। कलीमल समन दमन मन राम सुजस सुख मोल, सादर सुनही जे तिन पर राम रही अनुकूल। श्री रामचंद्र जी का सुंदर यश कलयुग के पापों का नाश करने वाला, मन को दमन करने वाला और सुख का मूल है। जो लोग इसे आदरपूर्वक सुनते हैं उन पर श्री राम जी प्रसन्न रहते हैं। कठिन काल मल कोस धर्म न ज्ञान न जोग तप, परिहरि सकल भरोस राम ही बझी ते चतुर नर। ये कठिन कलिकाल पापों का खजाना है, इसमें न धर्म है, न ज्ञान है और न योग और जप ही है। इसमें तो लोग सब भरोसों को छोड़ करके श्री राम जी को ही बचते हैं, वे ही चतुर हैं। मुनि पद कमल नाई करि सीसा, चले बनही सुर नर मुनि ईसा, आगे राम अनुज पुनि पाछे मुनि बर बेस बने अति काखी। मुनि के चरण कमलों में सिर नमा करके देवता, मनुष्य और मुनियों के स्वामी श्री राम जी वन को चले। आगे श्री राम जी हैं और उनके पीछे छोटे भाई लक्ष्मण जी हैं। दोनों ही मुनियों का सुंदर वेश बनाए अत्यंत सुशोभित हैं। उभे बीच श्री सोही कैसी, ब्रह्म जीव बीच माया जैसी। सरिता बन गिरी अवघट घाटा, पति पहचानी देही बर बाटा। दोनों के बीच में श्री जानकी जी कैसी शोभित हैं, जैसे ब्रह्म और जीव के बीच माया हो। नदी, वन, पर्वत और दुर्गम घाटियां सभी अपने स्वामी को पहचान करके सुंदर रास्ता दे देते हैं। जहाँ जहाँ जाही देव रघुराया, करही मेघ तह तहाँ नभ छाया। मिला असुर विराध मग जाता, आवतही रघुबीर निपाता।
जहाँ जहाँ देव श्री रघुनाथ जी जाते हैं वहाँ वहाँ बादल आकाश में छाया करते जाते हैं। रास्ते में जाते हुए विराध राक्षस मिला, सामने आते ही श्री रघुनाथ जी ने उसे मार डाला। तुरंत ही रुचिर रूप ते ही पावा, देखी दुखी निज धाम पठावा। पुनि आए जहाँ मुनि सरभंगा, सुंदर अनुज जानकी संगा। श्री राम जी के हाथ से मरते ही उसने तुरंत सुंदर दिव्य रूप प्राप्त कर लिया। दुखी देख करके प्रभु ने उसे अपने परम धाम को भेज दिया। फिर वे सुंदर छोटे भाई लक्ष्मण जी की और सीता जी के साथ वहां आए जहां मुनि शरभंग जी थे।